Anupama लेगी घर छोड़ने का फैसला। स्टार प्लस के शो anupama की कहानी में बड़े बड़े ट्विस्ट एंड टर्न्स तो देखने को मिल रहे हैं, तो वहीं anupama के लिए भी और भी ज़्यादा मुसीबतें भी बढ़ती जा रही है। जहां पहले ही anupama के लिए मुसीबत का सबब थी काव्या, कि अब वनराज भी एक नया परेशानी का सबब उसके लिए बन गया है, तो वहीं तोशु भी anupama को इतनी ज़्यादा खरी खोटी सुनाता है जितनी काव्या और वनराज भी ना सुनाते हो। जहां बार बार anupama को anupama और अनुज के इस रिश्ते के लिए बहुत सारी खरी खोटी सुनने को पड़ती है और तोशु तो ये तक कह देता है anupama से कि वो गोल्ड डिगर है और अनुज कपाड़िया के साथ उसका बातचीत करना और मिलना सिर्फ और सिर्फ उसकी दौलत के लिए है। जहां वनराज भी अपने घटियापने की सारी हदों को पार कर देता है और anupama से ये तक कह देता है कि तुम्हें ये ऑफर इसलिए मिला है क्योंकि अनुज कपाड़िया तुम्हारा दोस्त है। जिसके बाद बाप भी anupama के खिलाफ हो जाती है और अब इतनी सारी अब चीज़ों को देखने के बाद anupama एक बड़ा फैसला ले लेने वाली है और उसका फैसला ये होने वाला है कि भले ही बाबूजी ने वो शाह हाउस में उसे एक हिस्सा दे दिया है, लेकिन इससे ज़्यादा anupama का उस घर में रहने का कोई मतलब नहीं बनता है, क्योंकि anupama अब इससे ज़्यादा अपनी जिल्लत नहीं सह सकती और अब अपने अभिमान के लिए anupama उस घर को छोड़ने का फैसला कर लेने वाली है, जहां इस बारे में अब वो सबको बताती हुई भी नजर आने वाली है। तो अब anupama के इस फैसले पर क्या होने वाला है सबका रिएक्शन जानने के लिए अभी सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा चैनल, लाइक कीजिए इस वीडियो को, कमेंट्स अपने व्यूज जरूर बताएं और साथ साथ चैनल की नोटिफिकेशन ऑन करना भी बिल्कुल भी ना भूलें।